तो चलिए शुरू करते हैं और खुद को आजमाने जा रहा हूं और आपकी तालिया जरूर रहेगी कि तो एक गजल सुने की मेरे उस बहतरीन ख्याल की क्या बात करूँ अब उस खुस्ने मिसाल की क्या बात करूँ मेरे उस बहतरीन ख्याल की क्या बात करूँ अब उस खुस्ने मिसाल की क्या बात करूँ जुल्फ जबी लब चश्म लाजवाब है जिसकी उस मलिकाए मैं जमाल की क्या बात करूँ खुआहिश है कि उसके साथ एक रंगीन शाम गुजारू अब मुम्किन ही नहीं ऐसे विसाल की क्या बात क्या बात करूँ अब मुम्किन ही नहीं ऐसे विसाल की क्या बात करूँ ख्यालों में उसके दौरे मुस्तक्बिल रहता हूँ मुस्तक्बिल यानि की फ्यूचर और वो भी दौरे मुस्तक्बिल ख्यालों में उसके दौरे मुस्तक्बिल रहता हूँ तो अब मैं आपको फि कि खयालों में उसके दौरे मुस्तक्बिल रहता हूँ तो अब मैं आपको फिलहाल की क्या बात करूँ ये गजल आनन के हाथों खुदा ने लिखी है अब इससे तो ज्यादा कमाल की क्या बात करूँ शुक्रिया कि अब इससे तो ज्यादा कमाल की क्या बात करूँ एक मतला और चंद अशारा और सुनें की आंधियों तोफानों से जो डर जाएगा आंधियों तोफानों से जो डर जाएगा वो भला कैसे अपने घर जाएगा कि आंधियों तूफानों से जो डर जाएगा वो भला कैसे अपने घर जाएगा एक कच्चे मन का मुसाफिर एक कच्चे मन का मुसाफिर थोड़ी देर चलके ठहर जाएगा कि थोड़ी देर चलके ठहर जाएगा रिक्षेर है कि छोड़ देगा तुमसे नजरे मिलाना छोड़ देगा तुमसे नजरे मिलाना वो इतनी हद तक सुधर जाएगा थोड़ा भरोसा रखले खुद पर तू कुछ न कुछ तो कर जाएगा तू कुछ न कुछ तो कर जाएगा बल्ब की रोशनी में पढ़ते पढ़ते कि बल्ब की रोशनी में पढ़ते पढ़ते एक गरीब बच्चा निखर जाएगा एक गरीब बच्चा निखर जाएगा शुक्रिया दोस्तो